Subscribe KALYANI Online Classes channel for all exams.
हाँ नमस्कार साथियों, आज बात करते हैं Special Education part-4 पर, विशिष्ट शिक्षा। दोस्तों इस सीरीज का ये चौथा हमारा वीडियो और इस वीडियो में भी 40 क्वेश्चंस पर हम लोग डिस्कस करेंगे और पूरा प्रयास करेंगे कि 40 के 40 क्वेश्चन महत्वपूर्ण रहें और आप जो तैयारी कर रहे हैं उस तैयारी में इनका भी कुछ योगदान रहे इन क्वेश्चंस का, और निश्चित तौर पर ये वो क्वेश्चन रहें जो आपके एग्ज़ाम में आए। दोस्तों इससे पहले 3 हमारे पार्ट इसके आ चुके हैं और इसके बाद भी आपके पास इसके 4 पार्ट और आएंगे और उसके बाद हम जो लास्ट हमारा पार्ट इसका होगा Special Education का, उसमें 2008 से लेकर अभी तक के जितने भी परीक्षाएं हुई हैं, पीजीटी से लेकर असिस्टेंट प्रोफेसर तक की, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज का हो या हायर Education का हो, Special Education से जितने भी प्रश्न आए हैं सब पर हम लोग वन बाय वन चर्चा करेंगे। इससे जो आगे के वीडियोस होंगे हमारे वो टीचर Education और एडमिनिस्ट्रेशन पर होंगे, शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन पर। तो दोस्तों अगर आपको किसी प्रश्न को लेकर संशय है और आपको लगता है कि इस प्रश्न का उत्तर गलत है तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं उसको क्लेरिफाई करने का प्रयास करूंगा और प्रयास करूंगा कि जो सही उत्तर है वो आपको दिया जाए। वैसे मैंने पूरा प्रयास किया है कि कोई भी प्रश्न जो है गलत न हो, उसका उत्तर जो है गलत न हो और जो भी डेटा आपको मिले वो ऑथेंटिक डेटा मिले। और मैं आपसे बार-बार एक ही बात कहता हुआ आया हूँ कि आप पढ़ें बुक्स को। और हाँ दोस्तों, एक बात मैं आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि आप जो तैयारी कर रहे हैं Education विषय में, खासकर B.Ed और Education की मैं बात करूँ तो हम इसी विषय के विद्यार्थी हैं, आप भी और मैं भी। तो अगर आपको असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम में रिटर्न क्वालिफाई करना ही है और आपको बनना है तो दोस्तों आपको जो है जीएस वाला पोर्शन है उसको भी इग्नोर नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान दें। क्योंकि मेरा ये मानना है कि कहीं ना कहीं जो जीएस वाला हमारा पार्ट है वही डिसाइडिंग रहता है। किसी भी कीमत पर आप उसको 22 से लेकर 26 क्वेश्चन तक आप उसमें सही आपको करने हैं अगर आप अपना रिटर्न अच्छा करना चाहते हैं तब। और अगर आप उसमें मान के चले 25 से ऊपर क्वेश्चन कर पाते हैं तो निश्चित तौर पर आप ये मानकर चलें कि आपका सिलेक्शन होगा। अगर सब्जेक्ट पे हमारी सबकी कमांड लगभग लगभग एक सी होती है तो जो डिसाइडिंग फैक्टर रहता है वो जीएस वाला पोर्शन रहता है, तो आप उसकी भी तैयारी करें। उसके लिए मैंने आपको बुक्स बताई ही हैं, आप जो हमारा बुक वाला वीडियो है उसको देख सकते हैं। और दोस्तों जो स्रोत है इन क्वेश्चंस का, डॉक्टर कुमार संजीव की प्रतियोगिता शिक्षाशास्त्र, डॉल्फिन पब्लिकेशन पटना।
उसके साथ साथ शिक्षा शास्त्र विषय की जो बुक है आपकी अरविंद प्रकाश जी और धर्मेंद्र भारती वाली, वो, उसके अलावा एजीपी पब्लिकेशन के डॉक्टर पी के गुप्ता जी का जो सॉल्व पेपर्स हैं उनको भी कुछ लिया गया है, और दो तीन बुकों का जो ऑथेंटिक बुक्स हैं, जो आपका थियोरेटिकल बुक्स हैं, उसका भी समावेशन इन क्वेश्चंस को कलेक्ट करने के लिए किया गया है। रेफरेंसेस में आप देख सकते हैं और मैं आपको बता भी रहा हूँ। तो दोस्तों बिना कोई देर किए आइए हम लोग शुरू करते हैं अपना जो हमारा आज का वीडियो है, इसको हम शुरू करते हैं। दोस्तों जो वीडियो है हमारा, इसका जो पहला प्रश्न है वह है मानसिक मंदता का कारण है, का एक कारण है। हमारे ऑप्शंस हैं इसमें एच आर एच रक्त असंगति, R H blood incompatibility, anaemia, A और बी दोनों या सरदर्द, इसका ये ऑप्शन है। तो दोस्तों जो मानसिक मंदता है उसका जो ऑप्शन है इसमें सी ऑप्शन इसका ठीक है, आर एच रक्त असंगति और एनीमिया, ये दोनों ही मानसिक मंदता के कारण हो सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। गर्भावस्था के दौरान मानसिक मंदता का कारण हो सकता है पौष्टिकता की कमी, एक्सरे विकिरण, प्रथम तिमाही रूबेला का अटैक या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो इसका सही ऑप्शन है वो डी है। इसमें पौष्टिकता की कमी के कारण भी मानसिक मंदता हो सकती है, एक्सरे के विकिरण से भी ऐसा हो सकता है, और उसके साथ साथ प्रथम तिमाही में रूबेला का जो टीका लगता है, अगर मान लीजिए वो वैक्सीनेशन ना हो या उसका अटैक हो जाए आपका रूबेला का, तो उसकी वजह से भी ऐसा हो सकता है। तो इसीलिए इसका जो था, जो डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी, वह सही है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ जाते हैं। करीबी रिश्तेदारों के साथ शादी मानसिक मंदता का कारण हो सकती है, हमेशा, कभी-कभी, कभी नहीं या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों करीबी रिश्तेदारों के साथ शादी जो है कभी-कभी मानसिक मंदता का कारण हो सकती है। ऐसा माना जाता है कि कभी-कभी जो है ये स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि इसके द्वारा भी जो है मानसिक मंदता हो जाए। दोस्तों कार्यक्रमण का प्रथम चरण है, कार्यक्रम sorry first step of programming, आकलन, उद्देश्य निर्धारण, शिक्षण कौशल या मूल्यांकन। तो दोस्तों कार्यक्रम जो फर्स्ट चरण होता है वो होता है उद्देश्य निर्धारण का। किसी भी क्षेत्र की बात करें हम, किसी भी क्षेत्र में अगर कोई भी कार्यक्रम हम कर रहे हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो उसके जो सेटिंग गोल्स हैं हम जो है उनका जो है निर्धारण करते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
Functional assessment checklist for programming FACP में कुल कितने चेकलिस्ट होते हैं? तीन, पाँच, आठ या सात? दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वह है डी, जो चेकलिस्ट हमारी होती है functional assessment checklist for programming, इसमें कुल मिलाकर सात चेकलिस्ट होती हैं। दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। मानसिक मंदता को इंगित करने वाला बुद्धि लब्धि स्कोर है सत्तर से नीचे, अस्सी से नीचे, नब्बे से नीचे या सौ से नीचे। तो दोस्तों जो मानसिक मंदता को इंगित जो करता है बुद्धि लब्धि वाला जो शब्द है वह है आपका सत्तर से नीचे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मानसिक मंद बच्चों की पहचान के लिए बुद्धि परीक्षण होते हैं, केवल एक मानदंड, एक औजार है, कभी सहायता नहीं मिलती या ये विश्वसनीय नहीं होते। तो दोस्तों जो मानसिक मंद बच्चे होते हैं उनकी पहचान करने के लिए बुद्धि परीक्षण क्या होते हैं, एक औजार के रूप में होते हैं, is one of the tool, एक टूल की तरह कार्य करते हैं और इन्हीं के द्वारा जो है हम जो है जानकारी ले पाते हैं और परीक्षण जो है कर पाते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मानसिक मंदता की पहचान की जा सकती है जब बच्चा दो वर्ष के आसपास का हो, छः वर्ष के आसपास का हो, बारह वर्ष के आसपास का हो या अट्ठारह वर्ष के आसपास का हो। तो दोस्तों जो मानसिक मंदता है इसकी पहचान जब की जा सकती है जब बच्चा लगभग दो साल के आसपास का हो, अराउंड टू इयर्स ओल्ड बच्चा अगर होगा तो उसकी मानसिक मंदता की पहचान इजीली की जा सकती है। अगले प्रश्न को देखते हैं। डाउन सिंड्रोम होता है अनुवांशिक, गुणसूत्रीय विकार, पूर्व परिक्वा-, परिपक्वन मैच्योरिटी से बोलते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो डाउन सिंड्रोम है यह गुणसूत्रीय विकार है। इसकी जो डाउन सिंड्रोम है इसके बारे में चर्चा हम पहले वाले वीडियो में किए थे। गुण गुणसूत्र में जो इक्कीसवां आपका जोड़ा होता है उसके कारण जो है ये विकार उत्पन्न होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सामान्यीकरण सर्वप्रथम लोकप्रिय किया गया सिगमंड फ्रायड के द्वारा, जेवी वॉटसन के द्वारा, वुल्फेंसबर्गर के द्वारा या मारिया मॉन्टेसरी के द्वारा। तो दोस्तों जो आपका सामान्यकरण को सर्वप्रथम जो लोकप्रिय किया था वह किया था वुल्फेंसबर्गर के द्वारा। वुल्फेंसबर्गर ने ही जो है सामान्यकरण को सर्वप्रथम लोकप्रिय किया था।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सामान्य स्थिति में किसी ध्वनि को सुनने के लिए आवश्यकता होती है 50 से 60 डेसिबल गहनता वाली ध्वनि की, 30 से 40 डेसिबल गहनता वाली ध्वनि की, 70 से 90 डेसिबल गहनता वाली ध्वनि की या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वो है 50 से 60 गहनता वाली जो डेसिबल गहनता वाली ध्वनि होती है इसकी आवश्यकता होती है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यदि व्यक्ति को किसी ध्वनि को साफ सुनने के लिए ध्वनि को 130 डेसिबल पर रखना पड़ रहा हो तो उसकी श्रवण शक्ति या उसकी श्रवण क्षति होगी। 130 से 50 डेसिबल, 150, 130 से 50 80 डेसिबल, 130 से 40 90 डेसिबल या उपरोक्त दोनों। तो दोस्तों जो उसका उत्तर है वो 130 से 50 80 डेसिबल की क्षति उसकी होगी अगर उसको साफ सुनने में जो है ध्वनि की मात्रा जो है 130 डेसिबल रखनी पड़ रही है। अगला प्रश्न देखते हैं। 100 डेसिबल से अधिक तीव्रता वाली ध्वनि पैदा कर सकती है हृदय रोग, चिड़चिड़ापन, मानसिक विकार या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वह डी है। अगर 100 डेसिबल से अधिक तीव्रता वाली ध्वनि पैदा हो रही है तो वह हृदय विकार भी पैदा कर सकती है, हृदय रोग मतलब चिड़चिड़ापन पैदा कर सकती है और मानसिक विकार भी ये पैदा कर सकती है। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। सुनने की क्षमता में सुधार किया जा सकता है हियरिंग एड का प्रयोग करके, ध्वनि अववर्धक का प्रयोग, यंत्र का प्रयोग करके और टी एफ ट्रांसमिशन का प्रयोग करके, उपरोक्त सभी के द्वारा। तो दोस्तों उपरोक्त सभी के द्वारा हियरिंग एड का प्रयोग करें या ध्वनि अववर्धक यंत्र का यूज़ करें या टी एफ ट्रांसमिशन का प्रयोग करें, इन सभी के द्वारा हम जो है सुनने की क्षमता में सुधार कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद, आगरा, मेरठ स्थानों पर नॉर्मल स्कूल आरंभ किए गए थे। दोस्तों याद रखिएगा, इलाहाबाद की जगह अगर एग्जाम में इस बार आएगा तो प्रयागराज आएगा, इलाहाबाद नहीं आएगा। तो आप पढ़ सकते हैं इसको। उत्तर प्रदेश में प्रयागराज, आगरा, मेरठ आदि स्थानों पर नॉर्मल स्कूल आरंभ किए गए थे 1875 में, 1880 में, 1840 में या 1965 में। दोस्तों जो उसका सही उत्तर है वो है 1875 में जो है नॉर्मल स्कूल जो प्रारंभ किए गए थे इन तीनों जगह। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं दोस्तों। गलत विकल्प चुने। विश्व विकलांग दिवस 1981, पत्राचार पाठ्यक्रम की स्थापना 1986, इंदिरा गांधी मुक्ति विश्वविद्यालय 1985 और दूरदर्शन की स्थापना 1926। तो दोस्तों इसका जो गलत विकल्प है वह आपका है पत्राचार पाठ्य के पाठ्यक्रम की स्थापना 1986, ये गलत है और जो है सही विकल्प जो तीन विकल्प हैं वो ठीक हैं। आगे प्रश्न देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय विकलांग वर्ष घोषित हुआ था 1959 में, 1975 में, 1981 में या 1980 में। दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय विकलांग वर्ष जो घोषित हुआ था वह हुआ था 1981 में। 1981 में जो है अंतर्राष्ट्रीय विकलांग वर्ष को घोषित किया गया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मानसिक मंदता का एक कारण है कर्म, पीलिया, दृष्टिकोण या नशा। दोस्तों मानसिक मंदता का एक कारण हो सकता है आपका जो पीलिया है वो भी जो है मानसिक मंदता, जो जॉन्डिस है वो भी एक तरीके से मानसिक मंदता का एक कारण हो सकता है। अगला प्रश्न देखते हैं। मानसिक मंदता को ठीक किया जा सकता है विवाह के द्वारा, स्थानीकरण द्वारा, बच्चों का स्कूल में दाखिला कराकर या इनमें से कोई नहीं। तो जो दोस्तों जो मानसिक मंदता को जो है स्थानीकरण इंस्टीट्यूशनलाइजेशन के द्वारा जो है इसको सही किया जा सकता है, प्रयास किया जा सकता है इसको ठीक करने का। अगला प्रश्न देखते हैं। मानसिक मंदता है एक रोग, एक दशा, एक बीमारी या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो मानसिक मंदता क्या है, एक कंडीशन है, एक दशा है, इसको एक दशा के रूप में जो है कंडीशन के रूप में इसको देखा जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। संसाधन कक्ष शिक्षण ज़्यादा उपयोगी हैं दृष्टिबाधित बच्चों के लिए, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ के लिए, मानसिक मंदता के लिए या दोनों ए और बी, उपरोक्त दोनों मतलब ए और बी दोनों के लिए। तो दोस्तों जो इसका ऑप्शन ठीक है वो डी ठीक है, ए और बी दृष्टिबाधित बच्चों के लिए, जो विजुअली इम्पेयरमेंट बच्चे हैं उनके लिए, और लर्निंग डिसेबिलिटीज़ के लिए जो है संसाधन कक्षों जो है वो ज़्यादा उपयोगी है।
अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रोग्राम ऑफ एक्शन POA कौन से वर्ष से लागू हुआ? क्वेश्चन है हमारा प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1990, 1991, 1992 या 1986। दोस्तों जो प्रोग्राम ऑफ एक्शन है उसको जो शुरुआत की गई थी वो उन्नीस सौ बयानवे से की गई थी। उन्नीस सौ बयानवे में ही प्रोग्राम ऑफ एक्शन जो है वो लागू हुआ। अगला प्रश्न देखते हैं। ADHD है attention deficit hyper active disorder, attention deficit और hyper active disorder, sorry and है अटेंशन डेफिशिएट डिसऑर्डर या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वह है आपका A, attention deficit hyper active disorder. इसके बारे में भी फर्स्ट वीडियो में चर्चा की गई है, आप उसको देखें। क्या ADHD क्या है ये सब उसमें बताया गया है, जो attention deficit hyper active disorder है। अगला प्रश्न देखते हैं। दृश्य तीक्ष्णता मापा जाता है नेलेन चार्ट पर, स्नेल चार्ट पर, सेलेन चार्ट पर या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो स्नेलन चार्ट है इस पर जो है दृश्य दृश्य तीक्ष्णता को हम मापते हैं। ध्यान रखिएगा, स्नेलन चार्ट पर ही जो तीक्ष्णता मापी जाती है, दृश्य तीक्ष्णता, वो स्नेलन चार्ट पर मापी जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं। पब्लिक लॉ 1994 152 और किस रूप में जाना जाता है? जो पब्लिक लॉ है चौरानवे एक सौ बयालीस, मतलब और किस रूप में जाना जाता है? Education for all handicapped children act के रूप में जाना जाता है, Special Education एक्ट के रूप में जाना जाता है, मेंटल हेल्थ एक्ट के रूप में जाना जाता है, या इनमें से किसी के द्वारा नहीं। तो दोस्तों जो 94 142 पब्लिक लॉ है उसको हम educational for education for all handicapped children act के रूप में भी जानते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। विकलांग छात्रों को LRE में शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। LRE है मतलब ये LRE क्या है? कम से कम प्रतिबंधक शिक्षा, लीस्ट रिहेबिलिटेशन Education. दूसरा ऑप्शन है हमारा कम से कम प्रतिबंधी वातावरण, लीस्ट रिस्ट्रिक्टिव इन्वायरमेंट।
विधेयक पुनर्वास शिक्षा, लेजिस्लेशन रिहेबिलिटेशन Education, या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. तो दोस्तों जो एल आर ई है वो कम से कम प्रतिबंधी वातावरण, लीस्ट रिस्ट्रिक्शन इन्वायरमेंट में जो है जो विकलांग बच्चे होते हैं अगर उनको शिक्षा दी जाएगी तो निश्चित तौर पर वो बच्चे जो है बहुत अच्छा सीखेंगे, क्योंकि अगर वातावरण के अंदर कोई भी रोक टोक होगी, कोई भी प्रतिबंध होगा तो कहीं ना कहीं बालक किसी भी कार्य कर, को करने में जो है सहज नहीं होगा और प्रतिबंधों के कारण वो जो है चीज़ों को सीख भी नहीं पाएगा। तो इसलिए ये आवश्यक है कि जो विकलांग बच्चे होते हैं उनको जो है लीस्ट रिस्ट्रिक्शन इन्वायरमेंट, मतलब कम से कम प्रतिबंधी जो वातावरण है वो प्रदान किया जाए ताकि उनके अंदर जो है ग्रोथ जो है वो अच्छे से हो सके। अगला प्रश्न देखते हैं। कंप्यूटर सहायता अनुदेश सी ए ई सीखने में मदद करता है मानसिक मंदता बच्चों के लिए, दृष्टिबाधित बच्चों के लिए, श्रवण बाधित बच्चों के लिए, उपयुक्त सभी के लिए। तो दोस्तों जो सी ए ई है, कंप्यूटर असिस्टेंट इंस्ट्रक्शन उसको बोलते हैं, कंप्यूटर सहायता अनुदेशन, ये सभी को जो है सीखने में मदद करता है, चाहे वो मानसिक मंदता हो वाले बच्चे हों, चाहे वो दृष्टिबाधित वाले बच्चे हों या श्रवण बाधित वाले बच्चे हों, सभी को सीखने में ये पूरा सहयोग करता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। एस क्यू आर क्या है? Student question read recite review, survey question read recite renew, sample question rewatching review, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो सही उत्तर है वो है आपका survey question read recite review, इसका सही ऑप्शन है, बी ऑप्शन इसका ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। कार्य विश्लेषण है नील मुद्रण, ब्लूप्रिंट, शिक्षण पद्धति, टीचिंग मेथड्स, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वह है आपका बी, शिक्षण पद्धति। जो कार्य विश्लेषण क्या है वो क्या है, टीचिंग मेथड है। अगला प्रश्न देखते हैं। शिक्षा परमात्मा पूर्णता की अभिव्यक्ति पहले ही मनुष्य में विद्यमान है, किसके द्वारा कहा गया है? स्वामी विवेकानंद के द्वारा, गांधी जी के द्वारा, फ्रोवेल के द्वारा, पेस्टोलॉजी के द्वारा। तो दोस्तों ये स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा कहा गया है। ये फिलॉसफी का क्वेश्चन इसके अंदर है। अगला प्रश्न देखते हैं। परिशुद्धता शिक्षण में छात्रों की निगरानी में कदम है। परिशुद्धता शिक्षण में छात्रों की निगरानी में कदम है, प्रदर्शन का वर्तमान स्तर, शिक्षा एवं परीक्षा, मूल्यांकन एवं ग्राफ का या उपरोक्त सभी का। तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वो है डी, परिशुद्धता शिक्षण में छात्रों की निगरानी में कदम है, प्रदर्शन के वर्तमान स्तर का, शिक्षा एवं परीक्षा, परीक्षा का, मूल्यांकन एवं ग्राफ का। अगला प्रश्न देखते हैं। डीनो के कैस्केड प्रणाली में विशेष शिक्षा सेवाओं को कितने स्तर में रखा गया है? तो दोस्तों जो डीनो के कैस्केड प्रणाली है इसमें अगर विशेष शिक्षा सेवाओं की बात करें तो इसके इसमें क्वेश्चन में ऑप्शन दिए हैं, ए ऑप्शन है पाँच, बी है छः, सी है सात और डी है आठ। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो सी सात इसका उत्तर है, जो डीनो कैस्केड प्रणाली में विशेष शिक्षा सेवाओं को सात स्तरों में रखा गया है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। N I E P M D है मतलब कहाँ स्थित है? मुंबई में, कोयम्बटूर में, चेन्नई में या कोलकाता में? दोस्तों जो N I E P M D है उसका फुल फॉर्म है National Institute for Empowerment of Person with Multiple Disabilities. आप उसको दिव्यांगजन भी बोल सकते हैं। एक बार दोबारा देखिएगा, National Institute for Empowerment of Person with Multiple Disabilities, दिव्यांगजन। ये स्थित है मुंबई में, कोयम्बटूर में, चेन्नई में या कोलकाता में। तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वह है चेन्नई। ये चेन्नई में स्थित है, मतलब इसका जो इंस्टीट्यूट है ये चेन्नई में स्थित है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सी बी आर न केवल समुदाय आधारित पुनर्वास के लिए संदर्भित करता है बल्कि यह भी शामिल है समुदाय आधारित प्रशिक्षण, कम्युनिटी बेस्ड ट्रेनिंग, रोकथाम प्रिवेंशन या ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो सी बी आर न केवल समुदाय आधारित पुनर्वास के लिए संदर्भित करता है बल्कि ये दोनों काम करता है। समुदाय जो आधारित प्रशिक्षण है, कम्युनिटी बेस्ड ट्रेनिंग है, ये वो भी करता है, और जो रोकथाम है उसको रोकथाम भी करता है। तो ए और बी इसके दोनों ऑप्शन जो हैं आपके ठीक हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। शारीरिक रूप से विकलांग व्यक्तियों को नौकरी में कितनी सीमा तक रियायत है? चालीस वर्ष, पैंतालीस वर्ष, तीस वर्ष या पैंतीस वर्ष। तो दोस्तों जो शारीरिक रूप से विकलांग व्यक्ति होते हैं उनकी जो नौकरी में जो रियायत है उनको फोर्टी इयर्स तक जो है वो किसी भी नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो को रियायत मिली हुई है फोर्टी वर्ष तक के लिए मिली हुई है।
अगला प्रश्न देखते हैं, आधुनिक काल में शिक्षक की भूमिका है विश्लेषणात्मक, जोड़ने वाला, दोनों ए और बी या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो आधुनिक काल में अगर शिक्षक की भूमिका की अगर हम बात करें तो वो दोनों ही रूपों में है, चाहे विश्लेषणात्मक एनालिटिक हो या फिर एसोसिएटिव हो, जोड़ने वाला हो, तो दोनों ही रूप में इसको जो है जाना जाता है। तो इसका जो है ऑप्शन का, इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन सी है वह सही उसका उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, आईईडी योजना कौन से वर्ष में शुरू की गई? जो आईईडी है दोस्तों इसकी फुल फॉर्म है integrated education for disabled children. एक बार दोबारा देखें, integrated education for the disabled children योजना कौन से वर्ष में लागू की गई? 1970 में, 1972 में, 1974 में या 1978 में? तो दोस्तों जो आई ई डी सी योजना जो लागू की गई है वो 1974 में इसकी शुरुआत जो है की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, परिभाषिक शब्द मानकीकरण की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? क्वेश्चन पुनः देखें, परिभाषिक शब्द मानकीकरण की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? कनाडा, जापान, डेनमार्क या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो इसका सही उत्तर है वह है डेनमार्क। जो मानकीकरण शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो डेनमार्क से हुई है। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय न्याय अधिनियम से प्रभाव में आ, से प्रभाव में आया, मतलब जो राष्ट्रीय न्याय अधिनियम है कब से प्रभाव में आया है? उन्नीस सौ अट्ठानवे से, उन्नीस सौ निन्यानवे से, उन्नीस सौ सत्तानवे से या उन्नीस सौ छियानवे से। दोस्तों जो राष्ट्रीय न्याय अधिनियम जो प्रभाव में आया है वो उन्नीस सौ निन्यानवे से जो है प्रभाव में आया है। दोस्तों हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पुनर्वास एक प्रयास है सरकारी एजेंसियों का, गैर सरकारी एजेंसियों का, जो नॉन गवर्नमेंट एजेंसी है वो, या गवर्नमेंट एजेंसी है वो। थर्ड ऑप्शन हमारा ए और बी दोनों, या फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ these या नन ऑफ एबव कह सकते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो पुनर्वास एक प्रयास है दोस्तों वो जो है सरकारी एजेंसियों के लिए और गैर सरकारी एजेंसियों दोनों के लिए ही ये एक प्रयास है। तो इसका जो सी ऑप्शन है वो ऑप्शन इसका करेक्ट है। दोस्तों तो ये हमारे इस जो हमारी इस सीरीज़ की वीडियो थी फोर्थ, इसके ये हमारे प्रश्न थे। I hope ये प्रश्न आपको पसंद आएंगे और मैंने प्रयास किया है कि अच्छे से अच्छा डेटा आपको दिया जाए, शुद्ध डेटा दिया जाए बिना गलती के। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
मेरे वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। ये जो मैं छोटा सा प्रयास अपने सभी साथियों के लिए कर रहा हूं, ये निःशुल्क है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और दोस्तों अगर हाँ किसी क्वेश्चन पर आपको कोई आपत्ति है, उसके उत्तर पर आपको आपत्ति है, तो आप जो है नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स दें, लिखें। आ, मैं आपकी जो शंका होगी उसका समाधान करने का पूरा प्रयास करूंगा। यद्यपि मैंने पहले पूरा प्रयास किया है कि आपको आ, किसी भी प्रश्न का उत्तर जो है गलत न मिले, सभी उत्तर आपको सही मिले। अगर भूलवश त्रुटिवश मेरे से कोई गलती हुई है तो मैं उसको सुधारने का प्रयास करूँगा। दोस्तों इसके बाद हम मिलते हैं आपको इसके अगले पार्ट में। नमस्कार।